दोस्तों वह अपका मसती में आपका स्फवागत है आज हम गुना का ट्रिक बताने जा रहे है गुना का शाय एक बीडियो डाले हैं तो आप देखे पहले वह सिर्फ बेसिक है आज बेसिक से भी है डौल आफल बेसिक सीठी Imag है कि अजाकों सिर्फ दोंख के सभी संख्याल कुछ अगा करने की जो आए उप लिख दिजी और गुना कर कि इससे पहले हम 9 यह कूना करने का क्रीजिक नहें से ग०्य है उप्सी कहें हैं और दुसरा ऐख कि जिसके 10 अंक समान हो और 11 अंक का योग 10 हो यह गुना सिखाए है ऐसा सिखाए है कि जेसका जैसे हम लेख रहे हैं 56 गुने तो चोवन ते दहाई अंक समान हो आई इकाई अंक का योग दस हो वो गुना सिखाए है तो क्या करते थे तो चोचोगे 24 कर देते थे अब 5 में एक बहा करके 5 से गुना यानि 5 बहाएंगे तो 6 चोगे 5 से गुना करेंगे तो 30 यानिकि 56 गुने हो गया 30 24 लेकिन आज आपको दुनिया के किसी दो आंकी संख्यां अप लिख दिजिए उसका एस्कुएर एगर आप निकालिएगा तो एक से दू सेकेंड में आपने दालिएगा चलिए देखते हैं हम जैसे हम लिख रहे हैं तेरो गुने चवदा पंदरो आठारो पाटीश तोईश 26 23 कोनो जो मन करें सो लिख दिजिए लेकिन हम इसको गुना करेंगे तो देखिए दो से तीन सेकेंड लगेगा बहुत हो गया 28 गुना 86 कुछ हो जो मन में आए वो लिख दिजिए और करेंगे आ जाएगा जैसे देखिए हम 13 गुना 14 लिखें हैं तक पहले क्या कीजिए आप देखिए मेरे पहले ऐसा कर लिए उसके बाद ऐसा और ऐसा करके दोनों को जोर दिजिए उसके बाद ऐसा करके लिख दिजिए ठिक पहले नीचे की ओर उसके बाद कोना को नी उसके बाद फिर नीचे की ओर चलिए तो हम चलते हैं देखिए तीन और चार को पहले कीजिए तीन चोके बाड़ा का दो हासिल एक अब देखिए चार को एक से कीजिएगा तो चार तीन को एक से कीजिएगा तो तीन 4-1-4, 3-1-3, 4-3 को आप जोर दीजिए, कितना हो जाएगा, 7 एक हासिल वला है तो कितना हो जाएगा, 8 अप फिर दुन्नू साइड वला को भी गुना कर दीजिए, तो एक-एक को गुना किजिएगा, तो एक जैसे दखिए 15 18 है पहले ऐसा किजिए तो 5 8 कितना होता है 40 5 8 40 तो 5 8 40 के 0 हांसिल 4 बच गया 8 को 1 से करेंगे तो 8 5 को 1 से करेंगे तो 5 8 5 13 उसमें जोड देंगे तो कितना हो जाएगा 13 4 17 17 का 7 हांसिल कितना बच गया 1 बच गया उसके बाद आब 1 1 को गुना किजिएगा तो 1 होगा उसके बाद ये 1 जोड देंगे तो कितना हो गया यानि 15 18 को आप गुना किए तो 270 होगा चलिए नेक्ष देखते है जैसे 25 गुना 20 लिखें है तो 25 से गुना करने के करने बहुत ही आसान है लेकिन आसान होते हुए पर भी देखिया हम इसको भी आसन कर देते हैं अगर वो रूल नहीं भी जानेंगे तब पर भी जेनरल तरीके से जैसे 5 को 3 से कीजिए तो 5 तिया 15 15 के 5 हांसे ए 3 को 2 से और 2 को 5 से कोना कोनी कोना कोनी तो 3 दूना 6 अब 5 दूना 10 10 और 6 को जोड़ दीजिए तो 16 एक हांसिल बचा हुआ था तो 16 एक सत्रों को साथ हांसिल 1 फिर अब इसको कर दीजिए तो 2 दूना 4 आए एक हांसिल वला है तो कितना हो गया 5 अब कांसर हो गया 575 चलिए अब यहां पर है 26 और 23 तो 26 तेस को गुणा करेंगे तो पहले ऐसे तो छोतरी का थारा का आठ हांसिल 1 उसके बाद कोना कोनी गुणा करके एड कर देना है तो 3 दूना 6 अच्छव दूना 12 तो 12 अच्छव कितना हो जाएगा 18 एक हांसिल है तो 18 एक 19 का 9 हांसिल 1 उसके बाद फिर नीचे की और 2 दूना 4 अच्छार में हांसिल 1 जोर देंगे तो पांच सो अन्ठाउन वे चलिए यह 68 और 18 है हम बोले है दुनिया की कोई दून के संख्या लिखती जीए और गुणा कीजिए तो एक बार में निकालिए 44 को करेंगे तो 8 सत्य 56 के 6 हांसिल 5 अब कोना कोनी गुणा तो 8 सक्के 48 एक सत्य 7 48 और 7 जोर देंगे तो 5 पन हांसिल कितना बचा हुआ है 5 पन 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 कितना हो जाएगा 60 60 का सुनना हांसिल 6 फिर 6 को एक से करेंगे तो 6 हो जाएगा अच्छे हैं में 6 जोर देंगे तो कितना हो जाएगा 12 कांसर हो गें 12 सच्छे चलिए इसको देखिए जैसे है 88 गुने 86 तो पहले ऐसे करेंगे फिर इसको कोना कोनी इदोनों को एद कर देते हैं फिर इसको ऐसे करते हैं चलिए अच्छा के 48 के 8 हासिल 4 अच्छा के 48 अठी अठी 64 अच्छा के 48 हो गया अठी अठी चाउच्छा हो गया हासिल कितना है 4 है जोर देजिए 8-8-16 के 6 हासिल एक छोचार दस्तिक 11 यानि 116 का कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा 11 बच गया फिर अठी अठी 64 अच्छाउच्छ में 11 जोर दिजिएगा कितना हो जाएगा 75 आपका आंसर कितना हो गया 75 68 कोई भी गुणा हो दू अंक का कोई संख्या जो मन करें वह रख लिजिए और करिए डैरक्ट निकल जाएगा चेरी नेक्स देखिए जिसे 96 गुणा 93 95 गुणा 97 88 गुणे 82 86 गुणे 76 जो मन में आये वह लिख लिजिएगा और आप गुणा करते जाएगा आपका गुणा इसी तरीके से निकलते जाएगा और नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट गुणा को देखेंगे और गुणा के ट्रिक के साथ देखते चलेंगे भाग के ट्रिक को देखेंगे उसके बार भाज्यताओं की संख्या देखेंगे गुरंफल देखेंगे बहुत सारी चीज़ को देखते जाएंगे तो इस वीडियो के लिए इतना ही तक फिर नेक्स वीडियो में देखेंगे